Hello student, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराता है। सारा कंटेंट जो है बहुत ही उम्दा क्वालिटी का ही रहता है। आपका Kindergarten से लेकर क्लास 12 तक का ही जितने भी आप वीडियोस देखना चाहेंगे टोटल 100% फ्री। दो Video देखने के बाद कभी ये नहीं बोलेगा कि आपका आगे का Video देखने के लिए आपको कुछ पेमेंट करना है। यहाँ पर आइए, फ्री एजुकेशन का लाभ उठाइए, हमारे साथ बने रहिए। आज का जो हमारा Video है वो है cuet 2022 जो हमारा होने वाला है, अर्थात कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के लिए nta ने जो है ने, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने जो है मॉक टेस्ट या प्रैक्टिस पेपर एक इशू किया है। आपको ये चीज़ बताने के लिए कि आपको कंप्यूटर पे बैठकर किस तरीके से एग्जाम्स अपने देने हैं। इसमें जो पैटर्न फॉलो किया जा रहा है ये कहीं पे क्लियर नहीं किया गया है कि ऐसा ही पैटर्न आएगा या कुछ ऐसा ही चीज़ें होंगी। इसलिए आप बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि जिस पैटर्न में ये क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उसी पैटर्न में आपसे पूछे जाएंगे। आप प्रैक्टिस करते रहिए जितने भी आपको जहाँ से भी जैसे भी मिलता रहे। और साथ ही चीज़ आपको एक चीज़ मैं और बता दूं कि ये आपको थोड़ा सा इजी लग सकता है। क्यों? क्योंकि आपने अगर अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर ली है तो आपको बहुत ही ईजी लगेगा। तो इस चीज़ के लिए बिल्कुल मत सोचिएगा कि अरे इतना ईजी है हम नहीं पढ़ेंगे। हमेशा ये याद रखिए कि थोड़ा और जितना भी आप टफ पढ़ सकते हैं उतना पढ़ने की कोशिश किया करिए। तो चलिए फटाफट ये हमारा जो पेपर प्रैक्टिस पेपर आया है इसको हम सॉल्व करते हैं। ये टोटली एमसीक्यूज बेस्ड है, बहुत ध्यान से इसको हम करना शुरू करेंगे। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन शुरू होता है वो है गद्यांश। गद्यांश है, फिर उस पर आधारित हमसे बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं। क्या पूछा गया है? प्रस्तुत गद्यांश के आधार पर उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर दीजिए। तो हमें पहले तो गद्यांश पढ़ना है, फिर उसके आधारित हमको प्रश्न करने हैं। तो हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। एक बार वाराणसी जाने का अवसर मिला। अपना काम समाप्त कर लेने के बाद इच्छा हुई कि संत कबीर का आश्रम देखा जाए। मध्यकाल के इस महान संत का भक्ति आंदोलन के विकास में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। मैं उनके स्थान को देखने के लिए रिक्शे में बैठकर कबीर चौरा के आश्रम के लिए चल दिया। कई सकरी गलियों को पार करता हुआ आश्रम तक पहुंच ही गया। आश्रम के आसपास भीड़ भाड़ के ही हालत देखकर मुझे लगा कि पहले इस आश्रम का स्थान निश्चित ही खुला रहा होगा, पर अब तो यह घनी बस्ती से घिर गया है। आश्रम में प्रवेश करते ही मन में विशेष तरह की पवित्रता का भाव जागृत सा हो गया। एक और गेरुआ वस्त्र पहने अधेड़ व्यक्ति खंजड़ी बजाते हुए कबीर का पद बड़ी तन्मयता से गा रहा था।
आश्रम यद्यपि ई साधारण ही बना है, पर मन पर प्रभाव डालता है, इसलिए आश्रम में प्रवेश करते ही कबीर की महानता परिभाषित हो उठी। आश्रम के एक कोने पर रुद्राक्ष के ही बड़े बड़े मनकों वाली एक बड़ी माला देखने को मिली। मुझको बताया गया कि कबीर दास जी इसी माला से जाप करते थे। यह कहना तो कठिन है कि कबीर माला जपते थे या नहीं। उन्होंने तो स्वयं ही कहा है कि बाहर माला जपने के बजाय अपने मल की माला को जपना चाहिए। परंतु वहां के लोगों ने बताया कि ये वही माला है जिसको कबीर अपने पास रखते थे। वैसे भी कबीर के व्यक्तित्व में विरोधी तत्वों का समन्वय था। साथ ही वह हिंदू भी थे और मुसलमान संत भी थे और गृहस्थ भी थे। वस्तुतः वे कवि और समाज सुधारक दोनों थे और समाज के विभिन्न वर्गों में एकता उत्पन्न करने वाले उपदेशक भी। उन्होंने स्वयं कोई धर्म संप्रदाय नहीं चलाया, पर आज हजारों व्यक्ति स्वयं को कबीर पंथी कहने में गर्व का अनुभव करते हैं। इन्हीं सब विशेषताओं के कारण कबीर अपने समय के संतों से अलग स्थान रखते हैं। कबीर का जन्म कब और कहाँ हुआ तथा इसके माता-पिता कौन थे, इनका पुष्ट प्रमाण नहीं है, परंतु ये साफ पता चलता है कि इनका पालन पोषण एक मुसलमान परिवार में हुआ था। कहा जाता है कि नीरू नाम का नामक काशी के काशी के किसी जुलाहे ने एक नवजात शिशु को तालाब के किनारे पाया था। नीरू की अपनी कोई संतान नहीं थी, अतः वह उस बालक को अपने घर ले आया, जिसका नाम आगे चलकर संत कबीर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो ये हमारा गद्यांश था। अब इस पे आधारित हमारे पास प्रश्न है। तो प्रश्न संख्या एक है, लेखक को लगा कि माला उनकी नहीं हो सकती, उनकी मतलब कबीर की नहीं हो सकती। ऐसा क्यों लगा उन्हें? माला बहुत पुरानी थी इसलिए, माला किसी और के हाथों में थी इसलिए, कबीर माला जपने का विरोध करते थे, माला केवल हिंदू जपते हैं। तो सही, इसका सही क्या था? क्योंकि वो खुद इस चीज का विरोध था, उनमें उनके अंदर ये नहीं था कि वो कहते थे बाहर माला जपने से अंदर है कि अपने अंदर माला जपो। तो एक तरीके से कबीर माला जपने का विरोध करते थे। नेक्स्ट है, लेखक को लगा आश्रम का स्थान पहले खुला रहा होगा। उन्हें ऐसा क्यों लगा? उन्हें लगता था कि आश्रम खुले हुए होते हैं, उनको ऐसा लगता था। अब आश्रम के आसपास सकरी गलियां थी, कबीर को खुली जगह पसंद थी। सब आश्रम खुली जगहों वाले में ही होते हैं। तो क्या था, जो वो सकरी गलियों से पहुंचे थे, है ना, तो अब बहुत भीड़ भाड़ और सकरी गलियां थी, तो मे बी अब क्या समय, उस समय और इस समय में चेंजेस हो गया, तो धीरे धीरे बस्ती बस्ती चली गई। तो उनको ऐसा इसलिए लगा क्योंकि अब आश्रम के आसपास सकरी गलियां थी, पहले खुला रहा होगा तो इन सकरी गलियों की कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी पहले, वो अब भीड़ होती गई तो वहां पर सकरी गलियां बन गई।
नेक्स्ट है, कबीर का आश्रम देखने की इच्छा जागृत हो गई। क्यों? उनकी अंदर वो इच्छा क्यों जागृत हुई कबीर का आश्रम देखने की? आश्रम की बहुत प्रशंसा सुनी थी, किसी संत से मिलना चाहते थे, कबीर की माला देखना चाहते थे, या उनका काम समाप्त हो गया था। तो इच्छा इसलिए जागी क्यों? क्योंकि उनका काम समाप्त हो गया था, इसलिए उनके अंदर ये इच्छा जागी कि चलो कबीर का आश्रम देख लिया जाए। नेक्स्ट है, गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अब आपको बताना जो हमने गद्यांश पढ़ा है उसमें से कौन सा कथन सही है। कबीर केवल समाज सुधारक थे, कबीर संत और प्रचारक थे, कबीर संत और गृहस्थ दोनों थे, कबीर केवल गृहस्थ थे। तो गद्यांश के अनुसार अगर हम जाएंगे तो इसमें जो हमारा सही है वो है कबीर संत और गृहस्थ दोनों ही थे, ये चीज उसमें बताई गई है। प्रश्न संख्या पांच है, <coughs> सॉरी, आश्रम में प्रवेश करते ही क्या हुआ? उन्होंने देखा उन्हें एक संत दिखाई दिए, कबीर की महानता परिभाषित हो गई, कबीर की माला दिखाई दे गई, कबीर एक कबीर पंथी नाच रहा था। एक कबीर पंथी नाच नहीं रहा था, वो क्या कर रहा था? गा रहा था। तो ये चीज तो हमारी गलत हो गई। कबीर की माला भी दिखाई दी थी लेकिन बाद में तो उनको जैसे ही उस आश्रम में उन्होंने दाखिल हुए, वहां का जो सारा माहौल है सब कुछ देख के उन्हें ऐसा लगा कि कबीर की महानता वहां पर परिभाषित हो गई, एक्चुअल जो हमारा गद्यांश में दिया गया है। अब आते हैं हमारा दूसरा गद्यांश। क्या दिया है दूसरा गद्यांश में पढ़ते हैं। प्रस्तुत गद्यांश के आधार पर उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर दीजिए। फिर से हमारे पास गद्यांश है, फिर उससे प्रश्न पूछे जाएंगे और फिर हमें उनके उत्तर देने होंगे। गांव में पहले प्राचीन संस्कृति और परंपरा के केंद्र हुआ करते थे। सदियों पुरानी परिपाटी के हिसाब से ही ही चलता था, लेकिन स्वाधीन भारत में धीरे धीरे बहुत कुछ बदल गया। गांव में एक माध्यमिक विद्यालय खुला, एक डाकखाना, नालियां पक्की हो गईं, गलियों में खंजरा बिछ गया, बिजली की भी व्यवस्था हुई। अब रहट कहीं ही किसी खेत में दिखाई नहीं देती, सर्वत्र नलकूपों से सिंचाई हो रही ही है। रहट मतलब पानी ऐसे करके निकाला जाता था, उससे रहट लगती थी। फसल, बीज और खाद तथा औजारों के गुणात्मक सुधार हुआ। सुबह सुबह खेतों में <coughs> सॉरी खेतों में बैलों के कंधों पर हल अब कम दिखाई देने लगे। खेत खलियानों में ट्रैक्टरों के अतिरिक्त भी अनेक नए यंत्र औजार दिखाई देने लगे हैं।
आधुनिकता और ग्रामीण अर्थतंत्र के इस बदलाव ने गाँव की मानसिकता और पारंपरिक आचार व्यवहार को प्रभावित न किया हो ऐसा भी नहीं है। तो भी दूर दराज इस बड़े शहर में वर्षों से रहने वाला व्यक्ति अपने इस गाँव की मिट्टी में बसी ऐसी कुछ आत्मीय गंध के एहसास से अब भी पुलकित हो उठता है। यह याद ही उसे बार बार यहाँ खींच लाती है। अपने इन अशिक्षित गरीब आत्मीय जनों के सुख दुख में शामिल होकर व्यक्ति को जहाँ सुख मिलता है, वहीं कहीं कुछ भीतर से भी कुरेद देता है, पीड़ा देता है। स्वाधीनता के इतने वर्ष बीत जाने पर भी हमारे गाँव में नर नारियों और बच्चों में शिक्षा का अपेक्षित विकास नहीं हो पाया है। अभी भी रोजगार के विभिन्न अवसरों और दिशाओं की खोज की प्यास इस गाँव के लोगों में शिक्षा का स्तर अभी उतना नहीं हो पाया जितना कि हमारे योजना निर्माताओं ने सोचा था। गाँव से शहर आकर जो लोग तरक्की कर चुके हैं, उनको अपने लोगों के प्रति विकास और संपन्नता के लिए कुछ न कुछ योगदान अवश्य करना चाहिए। पिछले वर्षों में गाँव का विकास तो तेजी से शुरू हुआ है, लेकिन अब भी गाँव के विकास के लिए बहुत काम करना बाकी है। अब इसी पे आधारित प्रश्न है। क्या है प्रश्न? गद्यांश में गाँव को किस रूप में परिवर्तित दिखाया गया है? कौन सा रूप है जिसे दिखाया गया है? पुरानी परिपाटी का सख्ती से पालन किया जा रहा है, वैदिक परंपरा को अपनाया जा रहा है, गाँव आजकल बदल गए हैं, गाँव में लोग अब खेती नहीं करते। तो इसका जो सही ऑप्शन है क्या है कि गाँव आजकल बदल गए हैं। पहले बहुत ही पारंपरिक तौर पर उनका फॉलो सब पालन करते थे, लेकिन अब नहीं करते हैं। आजकल गाँव में कौन सी सुविधा नहीं है? कौन सी नहीं है? डाकघर बन गया है, चिकित्सालय बन गया है, बिजली की व्यवस्था हो गई है, नालियाँ पक्की हो गई। तो इसमें गद्यांश में जो व्यवस्था दी गई थी उसमें एक नहीं है, वो है क्या था? चिकित्सालय बन गया है। ये गद्यांश में जो नहीं है वो चीज आपका है। फिर है गाँव का हाल देखकर व्यक्ति की व्यक्ति को पीड़ा हो रही है, क्योंकि वह शिक्षित है, वह धनवान है, वह गरीब है। नारियों और बच्चों में शिक्षा का अपेक्षित विकास नहीं हो पाया है। तो सही ऑप्शन है कि नारियों और बच्चों में शिक्षा का अपेक्षित विकास नहीं हो पाया है। प्रश्न संख्या नौ है आपका, गद्यांश में वर्णित गाँव में आजकल सर्वत्र, आजकल सर्वत्र क्या चीज है? रहट चल रही है, बाजार खुल गए हैं, प्रौढ़ शिक्षा के केंद्र खुल गए हैं, नलकूपों से सिंचाई हो रही है। तो सही ऑप्शन क्या है? नलकूपों से सिंचाई हो रही है।
नेक्स्ट है प्रश्न संख्या दस, गाँव से शहर आकर तरक्की कर चुके लोगों को, आपको पूरा ये वाक्य करना है। गाँव के लोगों को नौकरी दिलानी चाहिए, आर्थिक मदद करनी चाहिए, अस्पताल खुलवाने चाहिए, अपने लोगों की प्रगति, संपन्नता और विकास के लिए कुछ ना कुछ योगदान अवश्य करना चाहिए। तो ऑप्शन हमारा घा सही है, अपने गाँव की प्रगति, संपन्नता और विकास के लिए कुछ ना कुछ योगदान अवश्य करना चाहिए। अब हमारे पास है हमारा तीसरा गद्यांश। अब देखिए गद्यांश कहीं आएँगे तो बहुत ध्यान से करना है, क्योंकि इसमें कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, करना सारा ही है आपको। फिर है आपका प्रस्तुत गद्यांश के आधार पर उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर देने हैं। फिर आपको गद्यांश दिया गया है, फिर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएँगे और उन्हीं पर आधारित आपको जो गद्यांश है उस पर आधारित आपको उत्तर देने हैं। क्या है? आधुनिक हिंदी साहित्य के विकास में भारतेंदु हरिश्चंद्र का महत्व योगदान है। उन्होंने साहित्य की राष्ट्रीय चेतना से जोड़ा है। भारतेंदु का महत्व मात्र इसलिए नहीं है कि खड़ी बोली के स्वतंत्र हिंदी रूप के प्रचार के लिए उन्होंने तरह तरह के उद्योग किए। उन्होंने हिंदी की रा, को राष्ट्रीयता की भावना और समाज की नवीन चेतना के प्रसार का माध्यम बनाया। इस प्रकार उन्होंने भाषा को राष्ट्रीय चेतना से संपन्न किया। रचना के स्तर पर भारतेंदु ने अनेक भाषा प्रयोग भी किए। पद के लिए उन्होंने ब्रज भाषा को अपनाया तथा गद्य के लिए खड़ी बोली को आधार बनाया। अपनी रचनाओं, नाटक, कविताओं और निबंध में उन्होंने प्रचलित हिंदी भाषा के विभिन्न रूपों को अपनाया है। महावीर प्रसाद द्विवेदी के समय की कविता भारतेंदु की कविता से भिन्न प्रकार की कविता है। छायावादी आंदोलन की शुरुआत के बाद कविता भाषा और संप्रेषण की दृष्टि से कुछ कुछ कठिन होती गई। वह कविता भी जनता से विमुख हो गई, क्योंकि उसने अप्रत्यक्ष विधान, अप्रस्तुत विधान आदि को कविता में स्थान दिया। वो चीज़ जो नहीं आती थी वो भी कविताओं में आने लगी। इसलिए छायावादी कविताएँ आपको ज़्यादा टफ लगती हैं। छायावाद के विरोध के अनेक कारणों में एक कारण यह भी है कि वह कविता संप्रेक्ष धर्म की कम, धर्मी कम और उसे स्थूल का सूक्ष्म के प्रति विरोध के रूप में देखा गया। कि मतलब जो चीज़ आप मोटे तौर पर समझा सकते थे उसे आपने बहुत बारीकी के तौर से हमारे सामने प्रस्तुत किया। आम कविता और शास्त्रीय कविता की एक आड़ सी बना दी गई, जिसने कविता को लोकप्रिय की लोकप्रिय बाधित होने लगी। अनेक बहुत ही जन संप्रेक्षण सुलभ कविताएँ लिखी गईं, पर जन कविता से दूर होता गया। इसी कारण यदि का, कामायनी जनमत तक नहीं पहुँच पा रही है तो सबके पीछे एक एक ताकत रहस्यवाद की भी रही है। इसी कारण इस दौर में भारतेंद्र के बाद पहली बार कविता को संप्रेक्षण की तलाश हुई।
अब इसी पे आधारित प्रश्न है। प्रश्न क्या है देखते हैं। हिंदी को राष्ट्रीय चेतना से संपन्न करने वाले साहित्यकारों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण नाम है। किसका नाम महत्वपूर्ण है? तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण नाम है वो है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। नेक्स्ट आते हैं, कविता भाषा और संप्रेषण की दृष्टि से कुछ कुछ कठिन होती गई। कब कठिन होती गई थी? छायावाद के बाद, प्रगतिवाद के बाद, रहस्यवाद के बाद या प्रयोगवाद के बाद? तो ये कब हुआ था, कब हुई थी? ये हुई थी छायावाद के बाद जो है सारी कविताएं बहुत ही कठिन होती चली जा रही थी। कविता जनता से विमुख हुई। क्यों विमुख हुई थी? क्या कारण था कि जनता कविता पढ़ना नहीं चाहती थी इतना? कविता और जनता में संबंध नहीं रहा, जनता कविता को नहीं समझती, कवि जनता की भावनाओं को महत्व नहीं देते थे, या अप्रत्यक्ष विधान, अप्रस्तुत विधान आदि को कविता में स्थान दिया गया। तो सही क्या था? जो चीज अप्रत्यक्ष थी उन सारी चीजों को कविताओं में स्थान दिया जाने लगा था, इसलिए जनता कविता से विमुख हो रही थी। गद्यांश में किस काव्य आंदोलन के बाद कविता भाषा और संप्रेक्षण की दृष्टि से कुछ कुछ कठिन हो गई? अब ये कौन सा आंदोलन हुआ था जिसके बाद कविता कठिन हुई थी? छायावाद, स्वच्छंदतावाद, रहस्यवाद या प्रगतिवाद? तो वो है हमारा छायावाद। रहस्यवाद में कामायनी के अध्ययन को किस प्रकार प्रभावित किया? अब रहस्यवाद में ऐसा क्या हुआ था जिसके कारण कामायनी जो है वो अप्रभावित हुई थी? कामायनी के अध्ययन से में आसानी हो गई थी, कामायनी का अध्ययन कठिन हो गया था, कामायनी जनमत तक नहीं पहुंच पाई थी, कामायनी बहुत प्रसिद्ध हो गई थी। कारण क्या था? रहस्यवाद ने इसको इसलिए प्रभावित किया था, क्यों? क्योंकि ये जनमत तक नहीं पहुंच पा रही थी। जनमन के जितने भी लोग थे उनके मन को वो टच नहीं कर पा रही थी। तो यहाँ पे तो हमारे जितने गद्यांश हमारे तीन थे वो सारे खत्म हो गए, उस पर आधारित प्रश्न भी कर लिए। अब हमारा जो एक्स्ट्रा जितना सिलेबस है उस पर आधारित आपसे प्रश्न किए जा रहे हैं कि जिसमें मैं काफ़ी कुछ आपको पढ़ा भी चुकी हूँ और अभी कुछ चल भी रहा है। तो देखिए क्या है वो। हिंदी साहित्य के आदिकाल को वीरगाथा काल कहने वाले इतिहासकार हैं। हिंदी साहित्य को आदिकाल के को वीरगाथा काल कौन कहता है? जॉर्ज ग्रियर्सन, रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो सही इसका ऑप्शन है हमारा रामचंद्र शुक्ल।
नेक्स्ट है प्रश्न संख्या सत्रह, हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक हैं। अब हिंदी साहित्य की एक कविता, हिंदी साहित्य की भूमिका एक किताब है, इसके लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा, रामवर सिंह या शिवदान सिंह चौहान। तो इसके लेखक हैं हमारे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में कौन सी भाषा आर्य भाषाओं में शामिल नहीं है? आर्य जो भाषाएं हैं उनमें शामिल नहीं है। अरबी, संस्कृत, हिंदी या प्राकृत। तो सही ऑप्शन है हमारा अरबी। देखिए प्राकृत हमारी भारतीय भाषा रही है और अरबी हमारी विदेशी भाषा है। विदेश बाद में आई है तो आर्य बहुत पहले हुआ करते थे, अरब बाद में आए, तो आर्य भाषाओं में हमारी हिंदी, संस्कृत, प्राकृत शामिल रहेगी, लेकिन कोई भी विदेशी भाषा उसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 19, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी में शामिल नहीं है? अब पश्चिमी हिंदी, अब अब इसको आप कैसे समझोगे? पश्चिमी हिंदी यानी कि भारत का जो पश्चिमी एरिया है वहां पर ये भाषा नहीं नहीं बोली जाती। कौन सी? खड़ी बोली, ब्रज भाषा, बुंदेली या बघेली। तो सही इसका ऑप्शन है हमारी पश्चिमी हिंदी में बघेली शामिल नहीं है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 20, चापलूस किस भाषा का शब्द है? कौन सी भाषा में चापलूस शब्द इस्तेमाल किया जाता है? हिंदी, अरबी, फारसी या तुर्की। तो इसका सही ऑप्शन है हमारा ये एक फारसी शब्द है। कमरा किस भाषा का शब्द है? कमरा किस भाषा में लिया जाता है? तुर्की, पुर्तगाली, हिंदी या फारसी। तो कमरा जो है वो है हमारा पुर्तगाली भाषा का शब्द। यथा समय शब्द में समास होगा। अब समास आपके सामने है एकदम। यथा समय, यथा एक अव्यय है। क्या है? जहां समास में दो पद होते हैं ना, पूर्व पद और उत्तर पद। पूर्व पद में, पूर्व पद अगर अव्यय है या उपसर्ग है तो उस जगह हमारा कौन सा समास होता है? अव्यय भाव समास। तो यथा समय हमारा क्या हुआ? अव्यय भाव समास होगा। नेक्स्ट आते हैं देशभक्ति। देशभक्ति शब्द में समास क्या है? इसको विग्रह करिए, आपको समास तुरंत पता चल जाएगा। देश की भक्ति। अब की हमारा क्या है? ये संबंध बोधक कारक है, संबंध कारक है, है ना। तो यहां पर हमारा क्या सही आएगा आपका? ये तत्पुरुष। अब कारक के हिसाब से कौन से समास बनते हैं हमारे? तत्पुरुष। अब ये कौन सा है? संबंध तत्पुरुष समास। अब इसमें संबंध तत्पुरुष तो दिया नहीं है, आपको सीधे तत्पुरुष दे रहा है, तो आप तत्पुरुष पे इस पे टिक कर देंगे।
नेक्स्ट आते हैं, संज्ञा के भेद होते हैं। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? हम लोगों ने अभी तक तीन पढ़े हैं, लेकिन बेसिकली संज्ञा के जो हैं वो होते हैं पांच भेद। आपके कौन से? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक और समूहवाचक। ये पांच भेद संज्ञा के होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में सही शब्द नहीं है। अब यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल मिस्टेक ढूंढनी है कि गलत कौन सा है और सही। तो अब इसमें क्या है, सही शब्द नहीं है, यानी कि कोई एक शब्द है जो गलत है। अब आप यहाँ देख रहे हो सामाजिक आशीर्वाद उज्जवल मंत्री। अब ये क्या होता है, सामाजिक नहीं होता है, क्या होता है, सामाजिक। तो सा में आ की मात्रा लगेगी। यहाँ पे क्या है, ये शब्द कैसे बनेगा, सामाजिक, ये ऐसे बनेगा, ठीक है ना। तो ये हमारा जो गलत शब्द है वो है का। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न संख्या 26, निम्नलिखित में अग्नि का समानार्थी शब्द नहीं है। अब आपको बताना है अग्नि का समानार्थी अर्थात पर्यायवाची शब्द नहीं है। पावक, अनिल, अनल, आग। अब क्या है, अग्नि, अनल, आग, पावक, तो इसमें जो शब्द नहीं है वो है हमारा अनिल। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 27, निम्नलिखित में कामदेव का समानार्थी नहीं है। कामदेव जो है उनका समानार्थी नहीं है। काम, मदन, अनंग, आनंद, तो जो नहीं है वो क्या है, वो है आनंद। आनंद तो खुशी, उल्लास, हर्ष का पर्यायवाची है, तो सही हमारा क्या है, घा। ये कामदेव का पर्यायवाची शब्द नहीं है। 28 है, निम्नलिखित में आकाश का समानार्थी शब्द नहीं है। अब इसमें आपको बताना है आकाश का समानार्थी शब्द नहीं है। गगन, व्योम, जलद, अंबर, तो जो नहीं है वो क्या है, जलद। जलद तो बादल का है, बादल का पर्यायवाची हमारा है जलद, आकाश का नहीं है। प्रश्न संख्या 29 है, निम्नलिखित में पर्वत का समानार्थी नहीं है। पर्वत शब्द, पर्वत का समानार्थी नहीं है। हिमालय, पहाड़, भूधर, गिरी, तो इसमें जो नहीं है वो क्या है, हिमालय। हिमालय तो पर्वत का नाम है, हिमालय के और भी नाम है, गिरिराज है, तो इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पर पर्वत का जो पर्यायवाची नहीं है वो है हिमालय। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 30, रचना के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण करना है आपको। जब हम शब्दों को बनाते हैं तो उस वो किस आधार पर हमारे बनते हैं, उसमें कितने आधार होते हैं, तो उसमें होते हैं हमारे तीन आधार होते हैं। कौन से? रूढ़, योगरूढ़ और यौगिक। ये तीन शब्द के वर्गीकरण होते हैं।
प्रश्न संख्या इकतीस, निम्नलिखित में तत्सम शब्द है। तत्सम तद्भव से तो आप अच्छी तरह वाकिफ है। तत्सम शब्द है आग, घी, सूरज, मेघ। तो तत्सम शब्द हमारा क्या होगा? वो है मेघ, यानी कि वो शब्द जो संस्कृत से एज इट इज लिए गए, जिनमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। प्रश्न संख्या बत्तीस है, निम्नलिखित में तद्भव शब्द है। अब तद्भव शब्द वो जो संस्कृत से लिए गए हैं लेकिन उनमें कुछ बदलाव कर दिया गया है। दधि, काम, हस्त, वधु। तो तद्भव हमारा क्या है? वो है काम। फिर है रोजगार, समाचार। दो शब्द हैं याद रखिएगा, रोजगार, समाचार किन दो भाषाओं से निर्मित शब्द हैं। अब आपको बताना है रोजगार कौन सी भाषा का है और समाचार कौन सी भाषा का है। तो अब इसमें क्या दिया है, हिंदी संस्कृत, अरबी हिंदी, फारसी हिंदी या फारसी और संस्कृत। तो इसका सही ऑप्शन है हमारा वो है फारसी और संस्कृत। रोजगार एक फारसी शब्द है और समाचार एक संस्कृत शब्द है। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में कौन सा जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। जातिवाचक जहां पर किसी एक जाति को लेकर इंगित किया जाता है। यहाँ है हिमालय, लड़का, बचपन, नीम। अब हिमालय तो हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा है, लड़का हमारा जातिवाचक संज्ञा है, बचपन भाववाचक संज्ञा है और नीम भी हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो सही ऑप्शन क्या हुआ, लड़का हमारा जातिवाचक संज्ञा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में अनुकूल का विपरीतार्थक शब्द नहीं है, यानी कि इसका अपोजिट जो नहीं है वो है विरोधी, प्रतिकूल, उल्टा या दुकूल। तो इसका सही ऑप्शन आ रहा है हमारा, देखने से पता चल रहा है वो है दुकूल। दुकूल तो कोई शब्द ही नहीं होता है। नेक्स्ट आते हैं, उत्कर्ष का विपरीतार्थक शब्द है, यानी उत्कर्ष का विलोम शब्द इसमें कौन सा होगा, उन्नति, प्रगति, अपकर्ष या पतन। तो सही ऑप्शन है उत्कर्ष का होगा अपकर्ष। नेक्स्ट है, अनभिज्ञ का विपरीतार्थक शब्द है जानकार, परिचित, भिज्ञ या सुविज्ञ। तो सही ऑप्शन है अनभिज्ञ का होगा भिज्ञ। नेक्स्ट है, नूतन का विपरीतार्थक शब्द है, नूतन मतलब नया, नवीन, पुराना, अवर, अर्वाचीन या आपका पुरातन। तो नूतन का क्या होगा, पुरातन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में गुणवाचक विशेषण नहीं है। अब आपको यहाँ पर करना है जो गुणवाचक विशेषण नहीं है, मैला, आधा, गोल या बलवान। तो गुणवाचक विशेषण जहां पर किसी चीज की क्वालिटी बताई जा रही हो, तो मैला कपड़ा, कपड़े की क्वालिटी बता रही कि वो गंदा है। फिर कोई चीज गोल है वो भी उसकी गुणवाचक है, बलवान भी गुण ही बताता है। जो यहाँ नहीं है वो है आधा। आधा क्या बता रहा है, वो संख्या बता रहा है। मान लीजिए आधा रोटी है, हैं, आधा बिस्किट है या आ, आधा पलंग में लेटो। तो यहाँ पर क्या है, वो बता रहा है क्वांटिटी बता रहा है आपको, यानी कि संख्या बता रहा है। तो इसलिए आधा हमारा गुणवाचक विशेषण नहीं होगा, ये संख्यावाची विशेषण है। प्रश्न संख्या 40 है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द अनु उपसर्ग से नहीं बना है? अब आपको क्या बनाना है, अनु उपसर्ग से नहीं बना है। तो उपसर्ग प्रत्यय में मैंने आपको एक चीज क्लियर करी थी, जब भी हम उपसर्ग या प्रत्यय अलग करेंगे उसमें मूल शब्द का अर्थ निकलना चाहिए। तो अब देखते हैं, अलग करते हैं। अब यहाँ पर पहला है अनुरूप, तो अगर हम रूप अलग कर रहे हैं तो बिल्कुल सही है, यानी कि ये हमारा अनु से ही बना है। फिर है अनुकूल, तो अब आप यहाँ देख रहे हो अनु बिल्कुल सही है शब्द, ये भी एकदम अकूल अलग हो रहा है, अनु अलग हो रहा है। अनुकरण, यहाँ पे भी करण पूरी तरह अलग हो रहा है और अनु भी हमारा पूरी तरीके से अलग हो रहा है। फिर आ रहे हैं अनुचित, तो यहाँ पर आप देख रहे हो अनु और चित अलग कर रहे हैं तो अलग गलत बन रहा है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, यहाँ पर है ये अन प्लस उचित। क्या है हमारा, ये है हमारा अन प्लस उचित, तो ये हमारा अनु से नहीं बना है, तो इसका सही ऑप्शन है हमारा अनुचित। नेक्स्ट आते हैं, निम्नलिखित में यौगिक शब्द नहीं है। अब इसमें बताना है क्या चीज हमारा यौगिक शब्द नहीं है। पीलापन, दूध वाला, झटपट या कान। तो जो सही है वो है हमारा कान। कान हमारा यौगिक शब्द नहीं है, ये एक रूढ़ शब्द है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य नहीं है। अब आपको यहाँ इतने सारे वाक्य दिए हैं, अब आपको ढूंढना है कि इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा नहीं है। घोड़ा लंगड़ाता हुआ भाग रहा था। दूसरा, यदि आप चाहें तो मैं ये कलम आपको दे सकता हूं। मैं अपना काम कर चुका हूं। चौथा है, यदि आप मेरा काम कर दें तो मैं आपका कृतधन रहूंगा। यहां पर गलत ऑप्शन ये है, यानी कि लास्ट वाला कृतधन, यानी कि किए हुए उपकार को ना मानने वाला व्यक्ति। अगर आप मेरा काम कर दोगे तो मैं आपका कृतज्ञ रहूंगा, तो जो है वो हमारा कौन सा है, लास्ट वाला। अगर आप मेरा काम कर दोगे तो मैं कृतज्ञ रहूंगा, कृतधन नहीं रहूंगा। ये आंसर क्वेश्चन हमारा जो स्टेटमेंट है ये गलत है। नेक्स्ट आते हैं 43 पे, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, पांच या छह। तो आप लोगों ने सर्वनाम पढ़े हैं तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं।
फिर आते हैं निम्नलिखित में रूढ़ शब्द आपको बताना है। अब रूढ़ शब्द कौन से हैं जिनको हम अलग करेंगे तो उनका कोई मतलब नहीं निकलता है, यानी कि ये अपने आप में ही पुराने समय से पैदा हुए, कैसे उनकी उत्पत्ति हुई, क्या हुआ, इसका कोई उल्लेख हमें कहीं नहीं मिलता है। तो क्या है, गिरधारी, लंबोदर, नाक या घुड़साल। अब आप इसमें ये देखोगे कौन सा एक ऐसा शब्द है जिसको हम अलग करेंगे तो उनका कोई मर्थ नहीं, अर्थ नहीं निकलेगा। गिरधारी यानी कि जो है पर्वत को धारण करने वाले, लंबोदर लंबा है उधर जिसका। अब नाक, नाक का हम कुछ अलग कर सकते हैं नहीं, तो यहाँ पर जो हमारा रूढ़ शब्द है वो है नाक। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न संख्या 45। अब आपको यहाँ पर वाक्य को पुनर्स्थापित करना है, पुनर् सॉरी पुनर्व्यवस्थित करना है। गलत अरेंज है, आपको इसमें सही इनका ऑप्शन ढूंढना है कि किस तरीके से इसको हम देखेंगे। क्या है, वितरित किए गए राष्ट्रपति द्वारा वीरता पुरस्कार वीर बालकों को। अब यहाँ पर हम इसको अरेंज करना शुरू करें तो मैंने आपको क्या ट्रिक बताई थी, या तो आप लास्ट वाला वर्ड ढूंढ लो या पहला वाला ढूंढ लो जो वाक्यांश के पहले। अब यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं तो लास्ट हमें जो मिल रहा है वो क्या है, वितरित किए गए, वितरित किए गए, ये हमें लास्ट लग रहा है। तो हम इसमें देखेंगे ए कहाँ पर लास्ट में, सिर्फ ये एक, एक लास्ट में है, ठीक है। तब हम इसको हम अरेंज करना शुरू करते हैं। राष्ट्रपति द्वारा वीर बालकों को वीरता पुरस्कार वितरित किए गए, तो क्या हुआ हमारा पहला बी, आपका डी, सी और फिर ए। तो ऑप्शन हमारा क्या है देखिए, बी डी सी ए, ये हमारा सही है। तो वाक्य क्या बना हमारा, राष्ट्रपति द्वारा वीर बालकों को वीरता पुरस्कार वितरित किए गए। तो सही ऑप्शन हमारा आ रहा है खा। नेक्स्ट आते हैं प्रश्न संख्या 46। सार्थक वाक्य बनाने के लिए निम्नलिखित को पुनर्व्यवस्थित कीजिए। अब आपको सार्थक मतलब वही आपको वाक्य यहाँ अरेंज करना है। गाजर खरगोश को खिलाओ काट कर, ये तो बहुत ही आसान सा है, सिंपल क्या है आप देख रहे हो, खरगोश को गाजर काट कर खिलाओ। तो पहला खरगोश को गाजर काट कर खिलाओ, तो क्या आ रहा है आपका ए, सॉरी बी, बी से शुरू हो रहा है। तो कहां पर आप देख रहे हो, यहां पर बी ए डी सी, तो सही ऑप्शन आ रहा है हमारा गा, ये सही ऑप्शन है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 47, सार्थक वाक्य के लिए निम्नलिखित को पुनर्व्यवस्थित कीजिए। हमें इसको सही से अरेंज करना है। देश की आजादी के बाद भारतीय सैनिकों के लिए अनेक पदक शुरू किए गए, तो ये तो हमें सही लग रहा है, ए बी सी डी सही है। देश की आजादी के बाद भारतीय सैनिकों के लिए अनेक पद शुरू किए गए, ये सही अरेंज है, ए बी सी डी एकदम सही है।
नेक्स्ट आते हैं, आपको फिर से वाक्य अरेंज करना है, क्या है, अभी इसी फिर रहे हो तुम गांव के पास। तो अब यहाँ पर क्या होगा, तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे लास्ट कौन सा है। तो यहाँ पर अभी हम देख रहे हैं फिर रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है लास्ट होना चाहिए। तो क्या हम यहाँ देखेंगे, तुम गांव के पास अभी इसी फिर रहे हो, तो क्या होगा, तुम अभी इसी गांव के पास फिर रहे हो। तो यहाँ है तुम अभी इसी गांव के पास फिर रहे हो, तो तुम क्या है, एक दो, इसी गांव के पास फिर रहे हो। तो ऑप्शन क्या आ रहा है हमारा, देखिए सी ए, आपका सी ए डी बी, आप कौन सा है, सी ए डी बी, ये हमारा सही ऑप्शन आ रहा है। <coughs> नेक्स्ट आते हैं 49, निम्नलिखित में सही शब्द। अब इसमें हमको ढूंढना है कौन सा सही शब्द लिखा हुआ है। राष्ट्रीय, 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 चार तरीके से लिखा गया है, आपको सही ढूंढना है। तो इसमें जो सही लिखा है वो है सबसे पहला, यानी कि का हमारा सही है, राष्ट्रीय। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में सही शब्द आपको निकालना है। टर्मिनल, टर्मिनल, टर्मिनल या टर्मिनल। यहाँ पर टर्मिनल एक शब्द दिया गया है, उसको हमें निकालना है। तो यहाँ पर क्या है, टर्मिनल जो सही लिखा है वो हमारा सेकंड ऑप्शन एकदम सही है। तो यहाँ पर टोटल जो हमारे पास में क्वेश्चन पेपर आने वाला है उसमें 50 क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे, जिसमें हमें 40 प्रश्न करने हैं। तो ये हमारा पूरा पेपर हमने आपको सॉल्व करा दिया कि किस तरीके से दिया जाएगा। तो ये एक तरीके से आपका प्रैक्टिस पेपर था। इस तरीके से पेपर्स आपको जो इशू किए गए थे nta द्वारा, वो हमने कंप्लीट कराया। तो और भी प्रैक्टिस पेपर्स आते रहेंगे और हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। Thank you for watching, bye bye.